मेरा नाम राम बिने कुमार घर कुकरी विघाद दुलिन बजार पटना बिहार से हूँ मेरा मोबाइल नम्मर है चवहत्तर अठासी पच्छत्तर अठाइस सोल्दा मैं क्रिश्न चंद्रा सर का एक वीडियो देखा था और मैं सोचा था कि वो करके देखता हूँ अस्तविक्त है कि नहीं है मगर मेरा प्रयोग सफल रहा मैंने क्रिश्न चंद्रा सर का गाजियाबाद का एक वीडियो लोड हुआ था कि घर में किसान मस्रूम एस्पॉन बना सकता है या नहीं तो वास्तविक्ता सही है मैंने उसको करके दिखाया है यह है मेरा देखिया जाए मैं थोड बढ़वा निकाली है बहुत बखुबी बहुत अच्छी तरह से मस्रूम का माइसिलियम फैल चुका है यह देख सकते हैं इसमें टोटली एकदम एदम प्रोडक्ट जो है से ओभी एकदम वेस्टी कॉमपोजर से बनाया गया है और गेनिक है इसमें किसी तरह का कोई केमिकल नहीं डाला ना क्या-क्या डालते हैं मस्रूम स्पॉन बनाने के लिए ओ पता नहीं है मगर मैं सिर्फ यह वेस्टी कंपोजर से बनाया हूं और बड़ी मात्रा में बनाया है मैं 2,5 kg के लंसम बनाया है और यह है देख लिए यह मेरा एक हर का बना हुआ डिकमपोजर से बना हुआ मस्रूम स्पॉन है जो बहुत अच्छी तरह से माइसीलियम इसमें और जो बैक्टिरिया इसका होता है फैल चुका है और मैं बिगत तीन वर्सों से जैविक खेती कर रहा हूं जो डिकमपोजर से और माइक्रोन न्यूटिन से ऐसे भी मैं जैवि जैविक खेती कीजिये और विमारी से बचिये प्लस खर्च भी कम आता है इसलिए मेरा अनरोध है और किसान मित्रों से कि आप लोग भी जैविक खेती के प्रती आकरसित हों और इसको करके देखें फायदे का चीज है घाटे का चीज नहीं है और ये है मेरा जो मस्रूम प्योर जैविक डीकमपोजर से बॉइल किया हुआ भूसा नहीं है जो होता है कि मस्रूम को उगाने के लिए भूसा को बॉइल किया जाता है बॉइल किया हुआ भूसा में नहीं है ये मेरा और गेनिक है डीकमपोजर में सिर्फ डीकमपोज करके भूसे को और मैं बनाया औ मेरा इतना आने लगा मस्रूम और मैं इसी के साथ नमस्कार धन्यवाद जय किसान